हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अपने घर पे सकुशल होंगे। हम लोग भी बहुत बढ़िया हैं। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के व्लॉग में। तो आप लोगों ने कल देखा था कि मैं लाई थी कुछ प्लांट्स जो मुझे गमलों में लगाने थे। तो जो प्लांट जो है ना अंदर रखे रहते हैं, मतलब सीढ़ियों में आंगन में रखे रहता है जो गमला, तो उनमें ना मैंने अपने प्लांट्स यहाँ पर लगा दिए थे। बाकी प्लांट्स ना मैंने शाम को लगाए थे, जिसकी व्लॉगिंग ना मैं कर नहीं पाई क्योंकि ना हल्के हल्की हो रही थी बारिश और बहुत सारे प्लांट थे ना, कुछ बाहर लगाना था कुछ छत में लगाना था, तो हो भी नहीं पाता इतना मुझसे। उसके बाद देखो मैं यहाँ पर आ गई थी किचन में, क्योंकि मैं लेके आई थी बहुत सारी सब्जियाँ। तो मैंने कल तो जो है ना फ्रिज के ऊपर के कैबिनेट साफ़ किए थे, आज मुझे करने थे जो ये वाली बास्केट होती है, जो वेजिटेबल वाली बास्केट होती है, वो मुझे पूरी की पूरी क्लीन करनी थी। तो इसमें जो भी सब्जियाँ थी ना वो मैंने थोड़ा बहुत निकाल ली, बट ना क्लीन करने के बाद इतना अच्छा लगता है, लेकिन एक दो दिन बाद ना फिर से गंदा हो जाता है। ऐसा किस किस के साथ होता है मुझे ज़रूर बताना। और हम लोग ना, मुझे ना ऐसा होता है कि कुछ कुछ काम इतने बड़े बड़े होते हैं जो मैं ना ईज़िली कर लेती हूँ, जिन्हें करने में मुझे दिक्कत नहीं आती, बट कुछ छोटे छोटे काम ना मुझे बहुत परेशान करते हैं, इरीटेट करते हैं। जैसे ये फ्रिज साफ़ करना और ये खिड़कियों की सफाई करना, पता नहीं क्यों मुझे अच्छा नहीं लगता है। अदरवाइज़ मैं सारे काम कर लेती हूँ। वो होता है कि सबके साथ ही होता होगा। तो देखो मैं ना लेके आई हूँ इतनी सारी सब्जियाँ, तो आलू और प्याज तो मैं यहाँ पर ना बास्केट में खाली कर लूँगी, और बाकी सारी सब्जियाँ जो है मैं जब फ्रिज का ये कैबिनेट जो है सूख जाएगा उसके बाद फिर धो के अच्छे से पन्नी में बांध के फिर उसमें रखूँगी। और हरी हरी सब्जी भी मुझे आंटी ने दी है पड़ोस में से, वो भी मैं बनाऊँगी। उसके बाद देखो मैं जैसे ही बाहर आई ना तो बारिश हो रही थी, मैं दक्ष को लेने के लिए जा रही थी, इतनी ज़्यादा तेज़ बारिश होने लग गई थी। मैं किचन में काम ही कर रही थी, इतनी तेज़ बारिश हो रही थी, मुझे इतनी तेज़ बारिश में दक्ष को लेने जैसी मैं गई ना तो मैं सच बता रही हूँ पूरा तो मैं भीगी गई थी, छाते से भी मैं भीग गई थी, क्योंकि मैं जहाँ पर दक्ष को लेने गई वहाँ पर मैं खड़ी रही तो बारिश जो है ना तिरछी टाइप की आ रही थी। बादलों को देख के लग नहीं रहा है ना बारिश हो रही, बट इतनी धुआंधार बारिश हो रही थी, आप लोगों को खुद ही पता चल रहा होगा। देखो कितना ज़्यादा पानी बह रहा है और मैं पूरी भीग गई थी, मतलब लोअर तो पूरा घुटनों तक भीग ही गया था। यहाँ पर दक्ष जो है आ गया है और जब तक ये आया तब तक थोड़ी सी बारिश जो है ना हल्की हो गई थी। आजकल ना बहुत अच्छा हो रहा है, किसी भी टाइम बारिश हो जा रही है, किसी भी टाइम धूप आ जा रही है, तो वो ज़्यादा बेटर है। और अभी जो है ये दूसरे दिन मॉर्निंग का व्लॉग है शायद, उसके बाद मैंने कुछ व्लॉगिंग करी नहीं। देखो कभी-कभी ऐसे हो जाता है, कल मैं इतना थक गई थी ना बहुत ज़्यादा, नर्सरी जाना, पौधे लगाना, बहुत ज़्यादा थक गई थी, तो फिर मैंने ज़्यादा व्लॉगिंग कुछ करी नहीं। तो अभी मैं यहाँ पर आ गई हूँ किचन में और दक्ष के लिए बना रही हूँ मैं सब्जी। सुबह सुबह हर जो महिला है, जो मम्मियाँ होती है ना, उनकी सबकी शुरुआत सुबह उठते सीधे किचन में ही होती है, सबसे ज़्यादा काम यही होता है, बच्चों के लिए खाना बनाना, किचन की सफाई करना। तो यहाँ पर थी हरी सब्जी, मूली के पत्ते थे, इसमें मैंने एक आलू काट के डाल दिया था कि सब्जी कम पड़ेगी करके, और मैंने इसमें प्याज लहसुन भी डाला था। बहुत सारे लोग इसमें टमाटर भी डालते हैं, कई लोग सिर्फ जीरे से और लहसुन से छौंकते हैं। तो यहाँ पर टिफ़िन तो मैंने रेडी कर दिया था, दक्ष को मैं छोड़ने जा रही थी, इसने मना कर दिया। मैंने बोला बादाम ले जाओ, तो इसने ना मना कर दिया, बोला आप ही खा लो, और ये लड़का लेके नहीं गया, सारे के सारे बादाम ऐसे ही रखे। मैंने कहा वहाँ से आएगा ना फिर ज़बरदस्ती तुझे खिलाऊंगी, तो बोला था मैं नहीं खाऊंगा।
तो इसको मैंने बाय कर दिया था। उसके बाद मैं आ गई थी किचन में और मैंने ना चाय वाय पीने के काफ़ी देर बाद मैंने यहाँ पर अपने लिए पपीता ले लिया था जो पड़ोस वालों ने मुझे दिया था। तो उसको मैंने कट करके यहाँ पर आराम से बैठ के खाया। उसके बाद मैं गई बाहर की तरफ मौसम का हाल देखने के लिए। तो हल्की हल्की बारिश हो रही थी, कैमरे में नहीं दिख रहा है और देखो ऊपर सूरज भी दिख रहा है, बट ना बारिश हो रही है, आप लोगों को फ्लोर में दिख रहा होगा, हल्का हल्का बूंदे गिरना शुरू हो गई है। तो मैं सो रही थी कहीं ज़्यादा तेज़ बारिश तो ना हो जाए। फिर दक्ष आ गया था जल्दी, आज ही साढ़े बारह बजे आ गया था क्योंकि आज था इसका संस्कृत का एग्ज़ाम, तो जल्दी ये लोग घर आ गए थे। और लंच बॉक्स अब अगली बार से ना मुझे इसे हल्का ही देना पड़ेगा क्योंकि और ज़्यादा जल्दी छुट्टी हो जाएगी तो बच्चे जो है ना जल्दी घर पहुंच जाएंगे। उसके बाद मैं इससे बस पूछ रही थी तेरा एग्ज़ाम कैसा गया, और सबसे पहले इसका जो लंच बॉक्स है मैं वो चेक कर रही थी कि खाया है या नहीं खाया है करके। बट लंच बॉक्स तो खा के आया था। आजकल पता नहीं दक्ष को क्या हो गया है, ये ना खाना नहीं खा रहा है अच्छे से। ये लंच बॉक्स तो खा के आया था, उसके बाद ना इसने ना दोपहर में खाना वाना कुछ भी नहीं खाया, पता नहीं क्या इसको हो रहा है। फिर मैंने इसको बोला कि चल आज तो अपना हेयर कट करा के लेके ही आ। तो इसने निकाली स्कूटी, यहीं हमारी कॉलोनी के बाहर ही है, तो मैं इसको खुद ही भेज देती हूँ। आजकल ये चीज़ सही हो गई है, वरना ना मुझे वहाँ जाके बैठे रहना पड़ता था या खड़े रहना पड़ता था, इसका वेट करना था, वो ना अच्छा नहीं लगता था आदमियों के बीच में। अब ये खुद चले जाता है, खुद से करवा के ले आता है, और जो भैया है ना वो भी पहचानते हैं कि किस टाइप की कटिंग इसकी करनी है। तो देखो हेयर कट करा के ले आया है, ज़्यादा नहीं काटे इसने, छोटे छोटे से ही काटे, ज़्यादा काट के भी फिर ना सर अच्छा नहीं दिखता है और उसके बड़ी जल्दी बाल आ जाते हैं। अभी देखना दस दिन बाद ना मुझे फिर से इसकी कटिंग करानी पड़ेगी। और इसने दिन में कुछ नहीं खाया, रात को भी कुछ नहीं खाया, तो मैंने सोचा इसके लिए सूजी का हलवा बना देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ढेर सारा घी ले लिया था और उसमें मैंने डाल दिया था सूजी। अब मैं ना इसे अच्छे से भूनूंगी। कई लोग ना सूजी को अच्छे से भूनते नहीं है, वाइट वाइट सा रख देते हैं। मुझे ज़्यादा वाइट भी अच्छा लगता है, ज़्यादा जला हुआ टाइप का भी अच्छा लगता है, हल्का हल्का ब्राउन और वाइट मिक्स होना वो अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा मैं इसके लिए सूजी का हलवा बना देती हूँ तो शायद ये खा लेगा करके। और ये घर का बना हुआ घी था जिसमें मैं बना रही थी। तो यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स कट करके रख दिया था, जिसमें थे सिर्फ बादाम और एक साइड ना मैं पानी गर्म कर रही थी। मैं ना इसको सूजी के हलवे को दूध में भी पकाती हूँ, पानी की जगह आप लोग दूध ऐड कर लो, अच्छा लगता है। उसके बाद ना मैंने थोड़ा सा इसमें बेसन ऐड कर लिया था। ये मतलब मैं करती हूँ या काफ़ी लोग करते होंगे, मुझे नहीं पता, बट आप सूजी का हलवा बना रहे हो तो उसमें थोड़ा सा एक चम्मच आप बेसन भी ऐड कर लो, उसको भी भून लो तो काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पर पानी गर्म हो गया था, मैंने इसमें पानी भी डाल दिया था, ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिए थे और चीनी भी डाल दी थी। और देखो सूजी का कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो अभी इसको कर लेंगे mix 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 करते रहेंगे अच्छे से, फिर ये पकने लग जाएगा। लेकिन सूजी में ना एक ही दिक्कत होती है कि जब सूजी का हलवा या गाजर का हलवा बनाते हैं ना, बहुत छींटे वहाँ यहाँ वहाँ जाती है, गैस गंदी हो जाती है। अभी मैंने देखो इसमें ऊपर से और घी डाला है। वही होता है ना, जितना ज़्यादा आप घी डालोगे उतना ज़्यादा हलवा जो है ना टेस्टी बनता है। और सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। मैंने कितने टाइम बाद आज सूजी का हलवा बनाया था, बट मेरे बेटे ने ना वो भी नहीं खाया, पता नहीं क्यों इसका मन ही नहीं कर रहा था। बोल रहा था, इसने टेस्ट किया था, बोला था मम्मी बहुत अच्छा बनाया, लेकिन ना मेरा मन कुछ भी खाने का नहीं कर रहा है। तो मैंने कहा चल ठीक है, नहीं कर रहा तो फिर मैंने रख दिया था। दूसरे दिन इसने गर्म करके खाया था, लेकिन क्या ही फ़ायदा जब मैंने ताज़ा ताज़ा बनाया, इसने तो खाया नहीं। तो थोड़ा सा मैंने भी टेस्ट किया। तो आप लोगों को ये vlog कैसा लगा ज़रूर बताना। बाय।